Black magic kaunse chakra ko block karta? Does black magic works after kundalini activation? क्या black magic स्पिरिचुअल पाथ को block कर सकता है? Hello everyone, welcome to Ardhnarishwar-ek aatmik yatra. Friends, ये जो आज का टॉपिक रहने वाला है वो सबके लिए सुनना समझना ज़रूरी है, क्योंकि black magic पे काफ़ी लोग बिलीव करते हैं और काफ़ी लोग इसे नकार भी देते हैं, ये कह के कि ये बस अंधविश्वास है। सो, आज का वीडियो स्पेसिफिक ट्विन फ्लेम्स के लिए ही नहीं है, सबके लिए है और इसे सब लोगों तक आप शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। मैं वीडियो के ज़रिए कोई भी अंधविश्वास को बढ़ावा नहीं दूंगी, पर जितना मैंने एक्सपीरियंस किया है बस वही शेयर करूंगी। जैसा कि आज की सोसाइटी में ये देखा जा रहा है, ख़ास कर कि परिवार के अंदर ही लोग एक दूसरे पर black magic के ज़रिए नेगेटिविटी थ्रो करवाते हैं। और ये कोई साधारण सी नेगेटिविटी नहीं होती, कोई छोटी सी हल्की सी नेगेटिविटी नहीं है, बल्कि डार्क एंटिटीज़ का सहारा लेकर दूसरे व्यक्ति को ट्रैप किया जाता है, उसकी बुद्धि को बांध दिया जाता है, व्यक्ति की हेल्थ, रिलेशनशिप, फाइनेंशियल कंडीशंस सब बिगड़ जाती हैं। बेसिकली ज़िंदगी नरक हो जाती है उस व्यक्ति के लिए जिसके ऊपर ये black magic होता है। और अब ये वही मानते हैं जिन्होंने एक्सपीरियंस किया है black magic को, जो विक्टिम रह चुके हैं, जो पीड़ित रह चुके हैं। कई चैनल्स ऐसे हैं जो नकार देते हैं इस पूरे कंसेप्ट को कि ये करना कराना, तंत्र मंत्र, ये कुछ नहीं होता है। और कई डीएफ्स भी परेशान रहती हैं कि उनको डाउट होता है कि उनके डीएम पर black magic किया गया है। और मैं खुद भी और मेरे पेरेंट्स भी विक्टिम रह चुके हैं black magic के। बड़ी मुश्किल से उस सिचुएशन से हम लोग बाहर निकल पाए और हम पे ये अटैक्स भी रिलेटिव्स ने ही किए थे। बाहर के लोग बहुत कम शामिल होते हैं ऐसे अटैक्स में, ज़्यादातर करीबी ही होते हैं, घर के लोग ही होते हैं। तो हाँ, सबसे पहला पॉइंट कि black magic kaunse chakra को ज़्यादा block karta है। वैसे तो सारे चक्रास को ही ये इफ़ेक्ट करता है black magic की जो एनर्जी होती है, पर जहाँ तक मैंने सिचुएशंस को एनालाइज किया है, ये सबसे ज़्यादा थर्ड आई और रूट चक्रा को block करते हैं। जो पूरी की पूरी black magic की जो डार्क एनर्जी होती है, इन पूरे चक, इन दोनों चक्रास को पूरा block कर देती है। बहुत हैवी एनर्जी हो जाती है इन चक्रास की। इसे इस तरह से समझिए जैसे किसी की आर्थिक स्थिति को बिगाड़ा जा रहा है black magic से।
तो उसका रूट चक्र ब्लॉक्ड होगा, हो जाएगा बहुत। और विक्टिम पर्सन अगर एब्यूज़ कर रहा है, बहुत नेगेटिव थिंकिंग होगी उसकी, फैसले अगर सही नहीं ले रहा है, जिन पे ट्रस्ट करना चाहिए उन पे नहीं करता, जिन पे नहीं करना चाहिए उनकी तरफ भाग रहा है, उन पे भरोसा कर रहा है, तो मतलब उस विक्टिम का थर्ड आई पूरा ब्लॉक्ड है। जिनका ये चक्र ब्लॉक्ड होता है वो भगवान तक को एब्यूज़ कर देते हैं, गाली दे देते हैं, बहुत गंदा बोलते हैं। क्योंकि black magic से विक्टिम की मेंटल स्टेट को ही पूरा ख़राब किया जाता है और उसकी जो फिज़िकल हेल्थ है उससे भी, ताकि वो इतना परेशान हो जाए कि खुद ही सुसाइड कर ले या black magic से ही उस व्यक्ति की जान ले ली जाती है, यहाँ तक भी होता है। क्योंकि फ्रेंड्स, black magic से जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, फिज़िकली भी कोई प्रॉब्लम आती है, डिजीज़ होती है या कुछ भी, तो मेडिकल ट्रीटमेंट के ज़रिए वो पता नहीं की जा सकती है। black magic के केसेस में जो रिपोर्ट्स आती हैं पेशेंट की वो बिल्कुल नॉर्मल आती है, कुछ उसमें डिजीज़ वगैरह कुछ भी डायग्नोज नहीं होता है, डॉक्टर्स खुद भी कुछ पता नहीं कर पाते हैं। अब सवाल ये उठता है कि black magic ईज़िली किस पे वर्क करता है? तो ये उन पे वर्क करता है जो पहले ही लो एनर्जीज में फंसे होते हैं, जो थ्री डी में फंसे होते हैं, जो लोअर रियलम में ही होते हैं। थ्री डी तक फंसे व्यक्ति को उस एनर्जी में जो रह रहा है उसे वो आसानी से इसके ट्रैप में आ जाता है। जैसे ट्विन फ्लेम्स जब थ्री डी में होते हैं तब उन पे ये वर्क कर सकता है black magic. चांसेस हैं फोर डी में भी हो, तो जो पहले से lust, anger, attachments, pain, jealousy सारी लो एनर्जीज में होते हैं तो ये उन पे वर्क कर जाता है। और कर्मा बैगेज भी ज़्यादा होता है, इस वजह से भी ये वर्क कर जाता है लोगों पर। फिर ये कि क्या black magic किसी के स्पिरिचुअल पाथ को block कर सकता है? जैसे किसी की अवेकनिंग हुई तो क्या उसे रोका जा सकता है? किसी के अवेकनिंग को क्या उसे आध्यात्मिक मार्ग पे आगे बढ़ने से रोका जा सकता है? तो यस, इट्स पॉसिबल. अगर आप इनिशियल स्टेज पे हैं या मिड में हैं तो block हो सकती है आपकी जर्नी, कोई भी आपको रोक सकता है।
जैसे मैंने कहा फोर डी में भी चांसेस होते हैं कि वहाँ तक आप पहुँचे और किसी ने black magic कर दिया तो वो आपकी जर्नी वहीं रुक जाएगी, बल्कि उल्टा आप black magic से दोबारा से थ्री डी में आ सकते हो, पूरे पूरे चांसेस है। तो इसलिए भी आप आ, लोगों को सलाह दी जा सलाह दी जाती है, एडवाइस दी जाती है कि जर्नी के बारे में या आप मेडिटेशन करते हैं वो किसी को भी मत बताइए। ये हमेशा कहा जाता है आपको कि जर्नी किसी से डिस्कस मत करिए, कोई बिलीव नहीं करेगा इस पर। आप मेडिटेशन करते हैं, इनर वर्क करते हैं, सेशंस लेते हैं, जो भी हीलिंग, वो भी किसी से शेयर मत कीजिए जब तक आप खुद पूरे हील नहीं हो जाते हैं। इस जर्नी को सीक्रेटली पूरा करें। और ऐसे लोग जिनके बारे में आपको जानकारी है कि वो तंत्र मंत्र करते हैं, बाबाओं के पास जाते हैं, तो उनसे बिल्कुल ही मत कहिए कि आप मेडिटेशन करते हैं। यहाँ मैं नार्सिसिस्टिक टॉक्सिक लोगों की बात कर रही हूँ, है ना, तो उनसे बिल्कुल भी शेयर नहीं करना है अपनी जर्नी के बारे में। एक बार व्यक्ति अगर फाइव डी या ऊपर के डायमेंशंस में पहुंच जाता है तो उस पर किसी तरह का कोई black magic वर्क नहीं करता है। और इतना मजबूत होता है उस व्यक्ति का, तब उल्टा जो व्यक्ति हार्म करने की कोशिश करता है तो वो black magic रिवर्स बैक होके उसी को लग जाता है जो हार्म करने की कोशिश करता है। तो जब तक आप मेडिटेशन करते रहते हैं तब तक आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, और जब तक आप फाइव डी तक नहीं पहुंच पहुंच जाते हैं, प्रॉपर इनर वर्क नहीं कर लेते हैं, तब तक अपने हीलिंग सेशंस, मेडिटेशंस वगैरह कुछ भी शेयर मत कीजिए किसी से भी नहीं। और एक बात कि कोई भी दूसरे जो आम लोग हैं जो जर्नी में नहीं है, जिनकी अवेकनिंग नहीं भी हुई है, पर हर कोई ही आप देख सकते हो, ज़्यादातर लोग इस black magic की वजह से पीड़ित हैं बहुत ज़्यादा, है ना। तो कोई कोई भी आपसे इस तरह का इशू शेयर करता है black magic का, ठीक है, कि वो सफ़र कर रहा है उस, तो सबसे पहले उसे मेडिटेशन करने को ही कहें। आप सोचते हो कि बाबाओं के पास जाके हल निकाल देंगे, है ना, सॉल्यूशन ढूंढ देंगे, तो वो सब कुछ टेम्परेरी होता है, थोड़े वक्त के लिए होगा, अगर वो सही भी कर देंगे तो, और उसमें बहुत पैसा भी लगेगा, आपका पैसा वेस्ट होगा, मनी वेस्ट होगा। और मेडिटेशन ही एक ऐसी थेरेपी है, एक प्रोसेस है, एक तो फ्री है, आप खुद से करते हैं, सेकंड मेडिटेशन कंटिन्यू करते रहेंगे तो उस विक्टिम का कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है, क्योंकि आप डायरेक्ट सोर्स की एनर्जी से जुड़े होते हैं जब मेडिटेशन करते हैं। तो black magic से कोई भी मतलब पीड़ित व्यक्ति आपको मिलता है, शेयर करता है अपनी प्रॉब्लम को, तो उसे मेडिटेशन करने को ही कहें।
फ्रेंड्स, जब मैं विक्टिम रही थी black magic के कारण, तो जितनी भी डार्क एनर्जी आ चुकी थी मेरे चक्रास में, वो मेडिटेशन से ही रिलीज़ किया था मैंने। अच्छा, एक बात और कि अगर आप किसी बाबा के पास जाते हैं तो सिर्फ आपकी फिज़िकल बॉडी को ही वो ठीक कर पाता है, वो आपके चक्रास क्लींस नहीं कर सकता है। और मेडिटेशन से आप खुद अपने चक्रास क्लीन कर सकते हो, अपना पूरा जो कर्मा है वो पूरा क्लियर कर सकते हो। बस आपको किसी से शेयर नहीं करना कि आप साधना करते हो, एटलीस्ट नार्सिस्टिक लोगों से तो बिल्कुल भी नहीं करना है, खासकर अगर ऐसे नार्सिस्टिक आपकी फैमिली में हो, क्योंकि फैमिली ही बहुत ज़्यादा अटैक्स करती है black magic के। अब जब से मैं विक्टिम रही हूँ तब से एक सवाल काफ़ी बार मन में आता जा रहा है कि जो बाबा तांत्रिक देवी की शक्तियों का गलत इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इनकी भी जो होती है तांत्रिकों के बाबाओं की कुंडलिनी एक्टिवेट होती है, इनकी कुंडलिनी जागृत होती है, बहुत सिद्धियाँ शक्तियाँ ये प्राप्त कर चुके होते हैं, पर ये उन शक्तियों का, देवी की शक्तियों का गलत इस्तेमाल करते हैं। तो ये श्योर है कि उनकी जो मौत होती है लास्ट में वो बहुत बुरी होती है, और ये उनको पता होता है, पर कहते हैं ना पैसे के आगे सब अंधे हो जाते हैं। आफ्टर that ये सब लोअर रियल रियलम में ही जाते हैं, जहाँ प्रेत पिशाच होते हैं। फिर वो लोग जो अपने ही करीबियों पे, फ्रेंड्स पे, जो निर्दोष होते हैं, उन पे ये सब करवाते हैं, आखिर वो क्यों करवाते हैं? ऐसी क्या मेंटल स्टेट होती है तब उन फैमिली मेम्बर्स की, रिलेटिव्स की, जो ये black magic करवाते हैं अपनों पर ही। अंदर से वो कौन सी लो एनर्जी है जो इतना गंदा काम करने पर उनको मजबूर करती है, उकसाती है। तो पहले तो ये सोचते हैं कि वो लोग ये सोचते हैं कि खूब पैसा है हमारे पास, जिसके कारण ईगो इनके अंदर एक्सट्रीम लेवल का होता है, इतना अहंकार इनमें आ जाता है जो कि इनकी सोचने की क्षमता ही, सोचने की क्षमता को ही ख़त्म कर देता है। और दूसरा कारण ये कि जब भी कोई व्यक्ति लो एनर्जीज में होता है तो डार्क एंटिटीज़ उनका खूब फ़ायदा उठाते हैं, उनको पॉजेस करते हैं, कंट्रोल करते हैं कि ये लोग पूरे उस एंटिटी को, एंटिटी के वश में हो जाते हैं, जो ये black magic करवाते हैं, जो ये अटैक्स करवाते हैं, जो किसी को इतनी पीड़ा देते हैं, वो उससे भी ज़्यादा लो एनर्जीज में होते हैं।
तो उनके आसपास क्या होती है, जो डार्क एंटिटीज़ होती है वो उनको पॉजेस कर देती है, उनको अपने वश में कर देती है और वो प्रेत पिशाच की ही एनर्जी होती है जो इनसे ये सब करवाती है। तभी इन लोगों में कर्मा को लेके, भगवान को लेके कोई डर नहीं होता है, क्योंकि कौन ऐसा पूरा यूनिवर्स में जो डिवाइन से नहीं डरता है, जिनको भगवान से कोई डर नहीं है, वो सिर्फ प्रेत पिशाच जो डार्क एंटिटीज़ ही होती हैं वही दुश्मन होती हैं डिवाइन की। वो नहीं डरते हैं उनसे, क्योंकि उनमें भी डार्क एंटिटीज़ में भी बहुत पावर होती है, बहुत पावरफुल होती हैं। तो इसलिए ये पूरा ट्रैप्ड होते हैं, ऐसे लोग पूरा ट्रैप्ड होते हैं, डार्क एंटिटीज़ डार्क एंटिटीज़ के वश में होते हैं। तो ये जब black magic वगैरह कर रहे होते हैं, इनको पता नहीं होता कि एक्चुअल में हमसे क्या करवाया जा रहा है, हमसे ये करवा कौन रहा है। तो कोई डर नहीं होता भगवान का, कर्मा का इनके अंदर। और ये जो प्रेत पिशाच होते हैं इतने पावरफुल होते हैं कि किसी के मन का हाल जानना तो छोटी बात है इनके लिए। आप कौन सी एनर्जी में हो, अभी प्रेजेंट में आपके आसपास डार्क एंटिटीज़ होंगी तो बहुत आसान है उनके लिए ये परखना और जानना। तो मरने के बाद ये भी, ये जो लोग होते हैं ये भी लोअर रियलम में ही जाते हैं, जो थ्री डी के नीचे के रियलम होते हैं। तो मतलब इंसान तो छोड़ो, जानवर की योनि में भी इनका जन्म संभव नहीं होता है, ऐसे जो कर्म करते हैं। सो फ्रेंड्स, अंत में फिर से यही कहना चाहूँगी कि मदद करिए उन लोगों की जो परेशान हैं इस black magic से। सलाह दीजिए उन लोगों को कि मेडिटेशन ही उन्हें बचा सकता है, और अवेयर कीजिए उनको कि ज़िंदगी की छोटी-छोटी समस्याओं की वजह से ऐसे झमेलों में ना फंसें, बाबाओं के पास जा रहे हैं, है ना, तांत्रिकों के पास जा रहे हैं, पूजा पाठ और जो भी वो सब इनको बोलते हैं करने के लिए, ये लोग कर जाते हैं। अपने कर्मा पे ध्यान नहीं देते हैं, कर्मा की इम्पोर्टेंस इनको पता नहीं होती है। तो अवेयर भी कीजिए लोगों को। बुरा दौर सबके जीवन में आता है, सबके जीवन में, तो उसमें संयम बरतने की ज़रूरत होती है। ये नहीं कि तांत्रिक के पास चले गए समस्या को लेके। तो फ्रेंड्स, अपने इनर वर्क को, मेडिटेशंस को कंटिन्यू रखिए, स्किप मत कीजिए, तभी आप प्रोटेक्ट रह पाएंगे, आपको प्रोटेक्शन मिल पाएगा ट्वेंटी फोर आवर्स। किसी भी तरह की कोई डार्क फोर्स, black magic कुछ भी वर्क नहीं करेगा आप पर। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, good bye and God bless you.